किन लोगों को बहुत जल्दी होते हैं भगवान के दर्शन, वो कौन लोग हैं जो कम साधना में ही जल्दी ही उनको भगवान के दर्शन हो जाते हैं, और कुछ लोग बहुत बहुत समय तक अपनी तपस्या करते रहते हैं लेकिन उनको भगवान के दर्शन नहीं होते हैं। जय श्री राम दोस्तों, तो आज मेरा वीडियो है कि किन लोगों को बहुत जल्दी भगवान के दर्शन हो जाते हैं, यानी कि वो कौन से गुण हैं जो आपके भीतर अगर आ जाएं, आत्मसात हो जाएं तो आपको भगवान के दर्शन बहुत जल्दी हो जाएंगे। रो-, दोस्तों, रोज की तरह यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और कमेंट में जय श्री राम लिखें। दोस्तों, राम हमारी ऊर्जा है। दोस्तों, मेरा चैनल का नाम है aadhyatmkavigyan. तो अब शुरू करते हैं आज का वीडियो कि किन लोगों को बहुत जल्दी होते हैं भगवान के दर्शन, यानी सफलता प्राप्त होती है अपने, आ, कर्म में। आपको आध्यात्मिक मार्ग पर बहुत जल्दी सफलता मिलती है, वो कैसे? दोस्तों, इसके लिए कुछ गुण होते हैं जो कि आपको आत्मसात करने पड़ेंगे ताकि आपका कनेक्शन बहुत जल्दी बैठ जाए। तो इसमें, इसमें सबसे पहला, सबसे महत्वपूर्ण जो गुण है वो है ब्रह्मचर्य। तो दोस्तों, बहुत मतलब बच्चे बेचारे इतनी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि कैसे हम अपने आप पर कंट्रोल करें। तो दोस्तों, ब्रह्मचर्य का पालन के लिए बहुत ही सरल और आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी। अगर आपने अपनी दिनचर्या को ऐसे बनाया तो समझ लीजिए कि आप ब्रह्मचर्य को पा सकते हैं, वरना अपने आप से कुछ नहीं हो सकता, बस कुछ काम करने हैं। दोस्तों, उसमें सबसे पहले देखिए, सबसे पहले ब्रह्मचर्य क्या, ब्रह्म माने ईश्वर चर्या मतलब उनकी चर्या, दिनचर्या, जिस तरह से ईश्वर जीते हैं, जैसे वो सोचते हैं, जैसे वो रहते हैं, किन गुणों के साथ रहते हैं, वैसे ही हमको रहना है तो हम ब्रह्मचर्य को पा सकते हैं। दोस्तों, ब्रह्मचर्य में सबसे पहला है कि सूर्योदय से पहले जागना, है ना। आप सूर्योदय से पहले ना साढ़े चार बजे से साढ़े चार, साढ़े पाँच बजे के बीच में आपको जागना है। अगर आप इस तरह से अपनी दिनचर्या रखोगे ना तो आप खुद ही ब्रह्मचर्य का पालन करते रहोगे। तो सुबह जागना है आपने। दूसरा है उसके बाद आपको एक्सरसाइज करनी है, पूरी बॉडी को एक्टिवेट करना है, एक एक कोशिकाओं को एक्टिवेट करना है अपनी बॉडी की, और उसके बाद आपने लगाना है ध्यान, मेडिटेशन, मंत्र जाप, नाम जप, जो भी आप करते हैं वो सब कुछ करना है। उसके बाद आपने पूरे दिन भर भगवान, मतलब आप हाथों से काम करोगे लेकिन मन से, मन को लगा के रखोगे उस ईश्वर पर, उस शक्ति पर, उस इष्ट पर जिसकी आप पूजा करते हैं। और हर समय आपका मंत्र जाप तो चलते रहना चाहिए।
दोस्तों, इंद्रियों को कंट्रोल में रखना, देखो अपने बस की बात नहीं है। मैं तो यही कहूंगी कि ईश्वर करवाते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, हम कामना कर सकते हैं। <clears throat> हम भगवान से कामना कर सकते हैं कि हम ब्रह्मचर्य में रहें, हमारी इंद्रियां हमारे कंट्रोल में रहें, और तब देखिए वो आपके लिए ऐसी स्थिति परिस्थितियां बनाएंगे कि आप हर समय संयमित रहेंगे, नियमित रहेंगे। प्राणों पर आपका संयम होना बहुत जरूरी है, ब्रह्मचर्य के में ये भी आता है। और वस्तुओं को शरीर से पकड़ना है, मन से नहीं। <laughs> एकदम सोचो हम खाली आए थे, हमको खाली जाना है, तो मन को तो लगा के रखो बस उस ईश्वर पर, है ना। आखिरी अंतिम घड़ी में वही होने चाहिए साथ में। हाँ, वस्तुओं को पकड़ो, देखो संसार में हो, सारी चीजें आ रही हैं जा रही हैं, आप आंखें बंद थोड़ी कर सकते हो, लेकिन मन को ईश्वर पर लगा के रखो। दोस्तों, पहला हो गया ब्रह्मचर्य। अब दूसरा क्या है, देखिए ध्यान। ध्यान में क्या है, पद्मासन में बैठना। आप कभी पद्मासन में बैठ के देखो, आप कितनी देर बैठते हो, आपकी रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी खड़ी होनी चाहिए और आपकी जो ऊर्जा है वो ऊर्ध्वगामी होनी चाहिए। इस स्थिति में अगर आप पद्मासन में दो तीन घंटे तक बैठ पाते हो तो ये आपके लिए बहुत उच्च अवस्था होगी। अगर इस अवस्था में बैठ के आप मंत्र जाप, ध्यान, साधना जो भी आप करते हैं, माला जप करते हैं, इस अवस्था में करेंगे ना, तो वो जो ऊर्जा है वो सीधा सीधा ऊर्ध्वगामी होगी और बेसिक मूलाधार चक्र से लेकर के सहस्रार चक्र चक्र तक का एक पूरा ऊर्जा का पथ बनेगा। ठीक है, इससे क्या होता है, आप भगवान आपको दर्शन देंगे, जल्दी देंगे, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों, आप इस जन्म की उत्पाद नहीं हो, आपने पूर्व जन्मों में कितने कर्म करे हुए हैं, कौन-कौन से कर्म करे हुए हैं और कितनी साधना की है, कितना ध्यान करा है, वो भी आपको उसी तरह के रिजल्ट देते हैं। देखो, बहुत सारे वीडियो आते हैं कि आप चीज़ों को मैनिफेस्ट करो, चीज़ों को मांगो, उसमें से भी मैंने देखा है कुछ लोगों की विशेष बहुत जल्दी पूरी होती है और कुछ लोगों की विशेष पूरी होने में बहुत समय लगता है और कुछ लोगों की तो होती नहीं है। मतलब ये समझ लो उन्होंने सारे कर्म कर लिए हैं, ये भी करा, वो भी करा, वो भी करा, तो भी विशेष पूरी नहीं होती है। तो मालूम है इसका क्या है? इसका है कि आपके पूर्व जन्मों की कर्मास। अब आप सोचोगे कि जब हमारी विशेष पूरी नहीं होनी है, हम मैनिफेस्ट नहीं कर सकते, तो हम काम करना छोड़ दें। नहीं, कर्म तो आपको करना ही होगा। एक समय ऐसे आएगा जब वो जो तुम्हारे नेगेटिव कर्मा है वो न्यूट्रलाइज होंगे, तब आपका ये कर्मा आगे बढ़ेगा और फिर आपको सारी चीजें मिलेंगी। लेकिन कर्म करना नहीं छोड़ना है, सब कुछ हो जाए लेकिन आप जिस मंत्र को जाप कर रहे हैं, जिस माला जप करते हैं, जैसा ध्यान साधना करते हैं, जो आपकी रोज की पूजा पाठ है, अपने आप को नियमित संयमित रखते हैं तो वो आपको कर्म करना ही है, उसको नहीं छोड़ना है। कोई फर्क नहीं पड़ता आपको मिल रहा है या कभी नहीं मिल रहा है। दूसरों को देख करके आप ये मत सोचो, दूसरों, सबकी यात्रा अलग है, सब अपनी अपनी यात्रा में है, ठीक है ना। दोस्तों इसके अलावा जो बहुत ही महत्वपूर्ण काम है वो है सात्विक आहार और कम खाना, ज़्यादा नहीं खाना है और सात्विक खाना है। ये भी आपकी साधना को चार चांद लगाएगा। तो आहार में शुद्धता होनी चाहिए और ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और शरीर आपका हर समय एक्टिव रहे, इस तरह का आहार खाएं। अगला है दोस्तों, सत्य का संग करें। देखिए आप सत्संग करें, सत्य का संग करें, भगवत चर्चा करें। जब आपको समय मिले आप भगवान की चर्चा करें, उन्हीं की कथाओं का गान करें, उन्हीं की बातों को आप बखान करें, तो आप बहुत जल्दी आपको ईश्वर दर्शन देंगे। दोस्तों बस एक चीज याद रखें कि जो आज है वो कल नहीं, और जो कल है वो परसों नहीं, यानी कि हर समय, हर दिन, हर घड़ी नहीं है, हर चीज नहीं है, पुराना कुछ नहीं है। तो बस नया है, नए को एंजॉय करो, पुराना पीछे का पकड़ के मत रखो, उसको भी भूलते रहो, भूलते रहो। हाँ, इतना याद रखो कि जिस जिसने एक बार आपके साथ गलत किया है, आप उसे कभी ये मत सोचो कि ये आपके साथ अच्छा करेंगे। लेकिन आ, ऐसा भी नहीं है कि तुम गांठ बांध के रखो, इसको खोलो, गांठें बांध के मुक्ति नहीं होती है। तो इस तरह से अपना जीवन जिए। दोस्तों जब इस तरह की किसी की समाधि लग जाती है, किसी का ध्यान लग जाता है, ईश्वर की उन पर कृपा हो जाती है, ईश्वर दर्शन दे देते हैं, तो फिर क्या होता है, हाँ, उसके बाद उनको सिद्धि प्राप्त होती है, बहुत सारी सिद्धियां प्राप्त होती हैं। तो उसमें धन, दौलत, वैभव, चीजें जो वो चाहेंगे वो सारी चीजें उनके पास आती हैं। तो वहां पर बहुत ध्यान देने की बात है। जब आपके पास ये सारी चीजें आएंगी, विलासिता का सामान आएगा, तो उस पर आपको उलझना नहीं है। मतलब आप उसी में खुश हो गए कि जो जी अब सब कुछ आ गया मेरे पास, नहीं, आपको हर समय याद रखना है कि मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है। अपने उद्देश्य को हमेशा याद रखें, क्योंकि इस संसार की जो भी चीजें हैं सब नाशवान है, सब नाशवान है, और कोई आपको कुछ भी चीज को आप साथ नहीं लेके जा सकते। तो इतना याद रखना है और बस एक काम पे लगे रहना है, भगवत प्राप्ति, भगवत प्राप्ति, बस याद रखना है इसको, ठीक है। तो फिर आप समझ लो आप अपनी यात्रा में सफल हो। तो दोस्तों इस तरह से अपनी आध्यात्मिक उन्नति करते रहें, चरित्र निर्माण करते रहें और अपने आप को शुद्धता में रखें, प्योरिटी में रखें, अपने चरित्र में उच्चता रखें, कर्मों में शुद्धता, ईमानदारी रखें। देखिए आपको भगवत प्राप्ति अवश्य होगी। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगा आप कमेंट करें। Thank you for watching.